हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 9 naitik siksha पाठ नंबर छः की एक्सप्लेनेशन। पाठ का नाम है म्लेच्छ बंस का सेर सिवराज। तो इसकी कहानी है, आपने नाम सुना होगा छत्रपति शिवाजी महाराज का, तो ये वही हैं, उन्हीं की हम यहाँ पे इस चैप्टर में कहानी जानने वाले हैं। उनकी वीर गाथा के बारे में यहाँ पे वर्णन किया गया है चैप्टर के अंदर, उसी के बारे में हम इसमें समझेंगे। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको इस कंप्लीट बुक में किसी भी चैप्टर की एक्सप्लेनेशन देखनी है, important question, textual question answer, कुछ भी चीज़ आपको समझनी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लेना। अगर आपको जो है question answer e book download करनी है या फिर जो है चैप्टर वगैरह लिखे हुए चाहिए आपको सारी चीज़ें, तो वेबसाइट है C C L chapter dot com, Google पे जाके सर्च करना ये, और आपको जो है वेबसाइट मिल जाएगी, वहां पर से आपको सारे सॉल्यूशंस वगैरह मिल जाएंगे। चलो अब शुरू करते हैं चैप्टर को समझना। बहुत ही प्यारी सी कहानी है। देखो, तुमने कहानी सुनी होगी छत्रपति शिवाजी महाराज की, और उन्होंने क्या किया था एक्चुअल में, हम उनको जानते क्यों हैं, ये सबको पता होना चाहिए। देखो, बहुत सारे ऐसे राजा हुए थे जो अपने साम्राज्य को संभाल नहीं पा रहे थे, और बाहरी जो शासक थे, बाहरी शासक का मतलब है जो भारत से बाहर के जो आक्रमणकारी थे, वो भारत में हमले कर रहे थे और भारत में कोई भी राजा उनके सामने नहीं टिक पा रहा था। और ऐसे ही टाइम के अंदर छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म होता है, और वो जो है पूरे लगभग लगभग कह सकते हैं, क्योंकि पूरा नहीं था एग्जैक्ट, लगभग पूरे भारत पर जो है अपनी एक, एक टाइम के लिए अपनी सल्तनत बसाते हैं, पूरा राज कर लेते हैं, और उनके शासनकाल में बहुत ही तरक्की होती है। तो उसी वजह से हम आज उनको जानते हैं, और इस कहानी के थ्रू हमें और भी बहु-, बहुत सारी चीज़ें उनके बारे में जानने को मिलेंगी। भारत भूमि वीर जननी कहलाती है, यानी कि वीरों को जन्म देने वाली भूमि भारत भूमि है वो। यहाँ समय समय पर अनेक महापुरुषों और वीरों ने जन्म लिया। ऐसे ही वीरों में एक श्रेष्ठ वीर थे शिवाजी। महाराष्ट्र के घर घर में माताएं अपने बालकों को उनकी वीरता की कहानी सुनाया करती हैं। देखो, हमारी साइड के होते हरियाणा साइड के, तो कहीं ना कहीं हमको भी हमारी माताएं सुनाती। अब वो उधर के थे महाराष्ट्र साइड के, तो उधर के घर परिवारों में उनकी कहानियां बहुत प्रचलित है। शिवाजी आदर्श मातृसेवा, सपूत निर्भीक, वीर, साहसी, शौर्यवान, सुशासक और राज्य निर्माता थे। यानी कि जो अच्छी अच्छी खूबियां हम बता सकते हैं उनके अंदर, वो सारी ही उनके अंदर थी। इन्हीं गुणों के कारण उन्हें कवि भूषण ने शेर कहा था, यानी कि शेर की उपाधि से नवाजा था कवि भूषण ने छत्रपति शिवाजी को। अब जो शिवाजी है ना, वैसे नाम शिवाजी था, उसके आगे जो छत्रपति था वो महाराज बनने के बाद में ऐसे नामकरण करते थे वो, तो वो लगा, तब लगा था, ठीक है। कहीं तुम कंफ्यूज हो रहे हो कि नाम क्या है और वो नाम क्या है, इतना बड़ा नाम कैसे हो गया, तो वो ऐसे हुआ था।
अब इन्होंने कुछ पंक्तियां लिखी हैं, उनको पढ़ते हैं। इंद्रजी भी इंद्रजी मी जम पर बाड़व, सुवम पर रावण सदम पर रघुकुल राज है। पोन बारी वाह पर शंभु रतिना पर ज्यो सह सहस बाहु पर राम द्विराज है। दावा द्रुम दंड पर चीता, मृग झुंड पर भी भूषण बितुंड पर जैसे मृगराज है। तेज अम अंश पर काने जीमी, कंस पर त्यों म्लेच्छ बंस का सेर सिवराज है। अब देखो तुमको कुछ कहानी एक पंक्तियों में कुछ पल्ले नहीं पड़ा होगा और इन्होंने व्याख्या दी भी नहीं है हमको। देखो मैं तुमको राउंड राउंड समझा देता हूँ इसमें कहा क्या गया, एक एक शब्द का अर्थ तो मैं मेरे लिए भी मुश्किल हो जाएगा, ढूंढ के लाना पड़ेगा फिर मेरे को। देखो तुम राउंड राउंड समझ लो मामला क्या है। रावण ने जो है ना, रावण था, रावण को जानते हो सब लोग, रामायण की कहानी पढ़ी होगी तुमने। तो वहां पर उस टाइम पे जो रघुकुल राजा राम थे, वैसे ही जो है यहाँ पे बताते हैं कि सहस बाहु का एक टाइम आया, वैसे ही जो है यहाँ पे मृगराज का भी एक टाइम आया, और ऐसा ही एक टाइम आया था शिवराज महाराज का, शिवाजी महाराज का। तो उसी को लेके जो है यहाँ पे कि यहाँ पे मतलब कई सारे जो है अलग-अलग कैरेक्टर्स की कहानियों को मिक्स करके बताया गया कि जैसे महान वो महान थे ना, वैसे ही छत्रपति शिवाजी महाराज भी महान थे। ठीक है, ऐसा जो है यहाँ पे वर्णन करने की कोशिश है। आगे बढ़ते हैं कहानी में। भारतवर्ष के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित महाराष्ट्र स्टेट का पता होगा कहाँ पे है मैप में, नाइन्थ में आ गए यार तुम। तो महाराष्ट्र प्रदेश में शिवाजी का जन्म हुआ था। उनकी माता का, उनके पिता का नाम शाहजी भोसले और माता का नाम जीजाबाई था। ये जो है ना माता पिता के नाम याद रखने पड़ेंगे तुमको इनके, क्योंकि एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। शाहजी दरबार में सेवारत थे। जीजाबाई महान देशभक्त और वीरांगना थी। उन्होंने ही शिवाजी को शिवाजी बनाया। मतलब तुम सोच रहे हो शिवाजी को शिवाजी कैसे बना दिया? देखो वो शिवाजी थे, एक नादान बच्चे थे, लेकिन उनको जो वो स्वैग वाली जिंदगी दी, वो जो रुतबा दिया, वो उनकी माता की वजह से। जीजाबाई की माँ भवानी पर बड़ी श्रद्धा थी, इसी कारण शिवाजी में भी माँ भवानी पर श्रद्धा उत्पन्न हो गई। कहते हैं माँ भवानी ने प्रकट होकर शिवाजी को तलवार भेंट की थी कि ये तलवार लो, इससे दुश्मनों की गर्दनें उड़ा डालो। शिवाजी के पिता शाहजी ने दूसरा विवाह कर लिया था। जीजाबाई को इससे बहुत दुख हुआ और वह शिवाजी को लेकर पूना के पास एक छोटी सी जागीर में रहने लगी। देखो पहले के राजा लोग ऐसे ही हुआ करते थे, तुम ये मत सोचना कि इनकी कहानी ही ऐसी दुख भरी लग रही है तुमको। लगभग सभी राजाओं का सेम सा ही हाल था। कुछ एक राजा अच्छे होते थे जो अपनी पत्नी जिससे विवाह किया है उसके साथ रहते थे, पूरी पूरा जीवन व्यतीत करते थे। लेकिन ज़्यादातर जो लोग थे वो ऐसे ही थे, वो अपनी दूसरी शादी कर लेते थे, फिर तीसरी चौथी ऐसे ही। और मुगलों के शासनकाल में तो पता नहीं गिनतियाँ ही खत्म हो जाती थी। अब जीजाबाई का जीवन जो है सन्यासिनी के समान हो गया था, यानी कि जैसे सन्यासी लोग रहते हैं ना वैसा ही हो गया, क्योंकि परिवार में कुछ बचा ही नहीं, उसका बेटा था बस वो। उनका मन धर्म की ओर अधिक झुक गया, धर्म यानी कि जो रिलीजन होते हैं उसकी तरफ ज़्यादा जो है लगाव होने लगा उनको, जिसका बालक शिवाजी पर बहुत प्रभाव पड़ा। माता पुत्र को रामायण और महाभारत की अनेक कहानियां सुनाया करती थी कि रामायण में ऐसे भगवान श्री राम ने ऐसे रावण को मारा था, महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने ऐसे जो है अपनी लीलाएं रची थी। तो ऐसे ही जो है बहुत सारी कहानियां माता ने जो है शिवाजी को सुना रखी थी। शिवाजी की शिक्षा दीक्षा दादा कोंडदेव के द्वारा हुई। उन्होंने ही शिवाजी को अस्त्र शस्त्र की शिक्षा दी, यानी हथियार चलाने सिखाए। शिवाजी ने बचपन से ही अपना काम स्वयं करना सीखा, यानी कि खुद से अपना काम किया करते थे वो। इससे उनकी बुद्धि, कार्य कुशलता और सहनशीलता के आश्चर्यजनक सुयोग से विकसित हुई। इसी कारण उन्हें हृदय में स्वाधीनता का दृढ़ भाव भी जागृत हो गया। शिवाजी बाल्यावस्था में ही बड़े वीर, साहसी और निर्भीक थे। देखो पहले के टाइम ऐसे ही थे यार। देखो आजकल तो हम लोग कहते हैं भैया हम तो सरकार के पास जाएंगे, हमको जो है बचाओ, ये करो वो करो। पहले के लोग ऐसे नहीं हुआ करते थे, पहले थोड़ा सा फर्क था। राजा लोग सुनते नहीं थे जनता की, प्रजा की, प्रजा आपस में मरे कटती रहती थी और उसके वजह से उस टाइम पे लगभग जो योद्धा निकल के आए उनको साहसी होना पड़ता था, वीर होना पड़ता था। वो मजबूरियां भी थी उनकी कहीं ना कहीं, और अगर वो डरेंगे तो वो साम्राज्य नहीं बसा सकते थे, वो जिंदा भी नहीं रह सकते थे, वो भी उनको उनके लिए डिफिकल्ट हो जाता। और ऐसे ही जो है अब कुछ लोग नॉर्मल साहसी होते हैं, कुछ ज़्यादा साहसी होते हैं, वो अलग बात होती है। एक बार शाहजी बालक शिवाजी को बीजापुर के बादशाह के दरबार में ले गए। अब शाहजी ने बालक शिवाजी से कहा, तुम बादशाह को झुककर सलाम करो। अब शिवाजी ठहरे शिवाजी, तो शिवाजी ने ना तो सलाम किया, झुकना तो दूर की बात थी, भैया पहली फुर्सत में निकल लेंगे हम, झुकेंगे नहीं। शाहजी ने जब डांट फटकार की, उसको सुनाया, उसको खरी खोटी सुनाई, बेटा राजा है यार वो, उसके सामने झुक ले थोड़ा सा, नहीं। तो शिवाजी ने उत्तर दिया, आपको तो मालूम है मैं अपनी माता, यानी कि जो माता है उनकी असली माई जीजाबाई, और भवानी माँ को छोड़कर किसी के सामने अपना मस्तक नहीं झुकाता, मैं नहीं झुकूंगा, कर लेते रहो जो करना है। शिवाजी का चरित्र प्रबल और उज्जवल था। वे सभी धर्मों का आदर करते थे। उन्होंने किसी मस्जिद को हानि नहीं पहुंचाई, पर कभी लड़ाई में मुस्लिम धर्म ग्रंथ कुरान को कोई प्रति उन्हें मिलती थी तो उसे आदर के साथ रखते थे। प्रति होती है यानी कॉपी होती है ना, ऐसे कुरान जो एक ग्रंथ है उनका ऐतिहासिक ग्रंथ है, तो ऐसे उसकी कॉपियां निकाल रखे होते ताकि अलग अलग जो है मस्जिदों वगैरह में रखी जाए। अगर उनको कभी ऐसे कहीं पर मिलती थी तो वो उसको भी सम्मान के साथ रख देते थे। ऐसा नहीं है कि उसको जला रहे हैं, बेइज्जती कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी वो कभी नहीं करते थे। और किसी मुसलमान को दान कर दिया करते थे। उनका धर्म सच्चा मानव धर्म था। शिवाजी महिलाओं का सम्मान महिलाओं के सम्मान का पूरा ध्यान रखते थे। जब कल्याण के किले पर शिवाजी का अधिकार हो गया वो तो उनके एक सेनापति ने कल्याण के नवाब की बेगम को पकड़ लिया, यानी कि जो वहाँ का राजा था उसकी जो पत्नी थी उसको पकड़ लिया सेनापति ने। बेगम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। अब सेनापति ने बेगम को शिवाजी के सामने उपस्थित किया, क्योंकि वो अकेला लेके कहाँ भागेगा भाई, राजा ठहरा, राजा के सामने तो लाना पड़ेगा। बेगम के हाथ में कुरान का पवित्र ग्रंथ था। शिवाजी ने कुरान को चूम लिया और बेगम को देखकर कहा, तुम सचमुच बहुत खूबसूरत हो, काश तुमने मुझे जन्म दिया, काश तुमने मुझे जन्म दिया तब मैं भी तुम तुम्हारे समान खूबसूरत होता। यानी कि जो शिवाजी महाराज है वो उनको कह रहे हैं कि मैं भी जो है अब तो थोड़ा काला सा रंग है मेरा, लेकिन मैं भी आपकी तरह खूबसूरत होता अगर आपने मुझे जन्म दिया होता। यानी कि यहाँ पे वो इंटेंशन नहीं थी, यहाँ पे इंटेंशन ये थी कि वो उसको इज्जत दे रहे हैं, माँ के समान इज्जत दे रहे थे। वहाँ पे शिवाजी ने बड़े आदर से कुरान और बेगम को नवाब के पास वापिस भेज दिया। शिवाजी बड़े बुद्धिमान और दांव पेच के कुशल खिलाड़ी थे। अब दांव पेच जरूरी थे क्योंकि राजा बनने के बाद में अगर आपके दांव पेच की जो टेक्निक है वो खराब है तो आप साम्राज्य नहीं बसा सकते, लंबे टाइम तक टिकने नहीं देंगे, दुश्मन बहुत हुआ करते थे उस टाइम पे, तो वो अच्छे खिलाड़ी थे उस मामले में। औरंगजेब ने मिलने, ये मुगलों का जो राजा था उसने मिलने के उद्देश्य से शिवाजी को आगरा बुला लिया। अब ये कहानी है बहुत ही डेंजरस्टिक कहानी हो जाएगी अब यहाँ से, तो थोड़ा एंजॉय के साथ में समझना और ध्यान लगा के, ठीक है, कहीं इंजॉय इंजॉय में तुम भूल ही जाओ कि कहानी क्या चल रही है। शिवाजी को जो है आगरा बुला लिया। जब वे आगरा गए तो औरंगजेब ने उन्हें बंदी बना लिया, अब जेल में डाल दिया बंदी बना के। शिवाजी अपने ये क्या है, अपने पुत्र के साथ मिठाई के टोकरे में छिप कर कैद से बाहर निकल आए। अब तुमको लग रहा हो भाई मिठाई का टोकरा था कि क्या था, एक छोटे से टोकरे में शिवाजी छिप के बाहर आ गए और औरंगजेब को कानों कान खबर भी नहीं हुई। औरंगजेब सिर पीट पीट कर रह गया और वह फिर शिवाजी को गिरफ्तार नहीं कर सका, क्योंकि पहले तो भाई ऐसे दोस्ती के बहाने बुलाते हो फिर धोखाधड़ी करते हो, चल हम छुट गए हैं अब वापिस तेरे शिकंजे में नहीं आने वाले। शिवाजी अपनी माँ के अनन्य भगत थे। एक बार शिवाजी की माँ ने उन्हें अपने पास बुलाकर कहा, शिवाजी मेरे मन को शांति तब मिलेगी जब तू कोंढाना के दुर्ग पर अधिकार कर लेगा। अब कोंढाना का जो दुर्ग था वो ऐसा मामूली सा मत समझो तुम, हाँ कब्जे में था वो, किसी और दुश्मन के कब्जे में था, लेकिन हाँ फिर भी जीतना उसकी माँ की इच्छा थी कि वो जो कोंढाना का दुर्ग वो शुरुआती दुर्ग रहा उनका, तो उस वजह से उसकी माँ की इच्छा थी कि हमको ये दुर्ग चाहिए। अब कोंढाना के दुर्ग को जीतना बहुत मुश्किल था, पर माँ की इच्छा तो इच्छा ठहरी। शिवाजी ने शीघ्र ही तानाजी को कोंढाना के दुर्ग पर हमला करने के लिए आदेश दिया। तानाजी ने दुर्ग पर अधिकार तो कर लिया, पर उन्होंने अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी, यानी कि वहां पे उस लड़ाई के दौरान तानाजी की मृत्यु हो गई, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने उस पर कब्जा करके छोड़ा। इस पर शिवाजी ने बड़े दुख के साथ कहा, गढ़ तो आ गया पर सिंह चला गया, यानी कि जो ये किला था ये तो हमारे हाथों में आ गया, पर जो शेर था असली यानी तानाजी वो हमारे हाथों से चला गया। अब उन्हीं उसी समय से कोंढाना के दुर्ग का नाम पड़ गया सिंहगढ़। क्या पड़ गया नाम? सिंहगढ़ पड़ गया। शिवाजी अपने गुरु स्वामी रामदास के बड़े भगत थे, रामदास की बहुत कदर करते थे। अब यहाँ पे तुमको लगेगा कि ये क्या चल रहा है, मजाक मत मानना, कहानी बहुत ही ट्विस्ट लेने वाली है अब उनकी जिंदगी की। उन्हें राजपाट का बिल्कुल मोह नहीं था। तुम यही सोच रहे होगे अब तक तो भैया राजपाट में जिंदगी ऐसो आराम, राजा बन गया भाई, राजा बन गया तो स्वैग में रहेगा, ऐसे मौज मारेगा, ऐसा कुछ नहीं था। उनको राजपाट का कोई ज्यादा लालच नहीं था।
एक बार स्वामी रामदास ने सितारा के किले में जय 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 श्री रघुवीर समर्थ का जय घोष कर भिक्षा मांगी तो शिवाजी ने एक कागज पर अपना सारा राज्य स्वामी जी के नाम लिखकर उस कागज को उनकी झोली में डाल दिया। यानी कि कागज पर लिखा कि मैं अपना सारा साम्राज्य आपको अर्पित करता हूँ और ऐसे जो उनकी झोली में डाल दिया। स्वामी रामदास उस कागज को पढ़कर हंस पड़े कि ये क्या मजाक कर रहे हो तुम। उन्होंने हंसते हुए कहा, शिवा ठीक है, ये राज्य मेरा है, मैं इसे स्वीकार करता हूँ, पर मैं तुम्हें आदेश देता हूँ इसके संचालन का दायित्व तुम्हारा है, अच्छे से दायित्व संभालना अपना, धोखाधड़ी ना होने पाए। शिवाजी ने अनेक लड़ाइयों में विजय प्राप्त की। उन्होंने मुगलों को महाराष्ट्र से निकालकर स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। अब देखो हुआ क्या था, मुगलों के जो शासक थे वो भारत में बहुत ही गहराई से घुस चुके थे। दिल्ली सल्तनत की जो नींव रखी गई, मतलब उड़ा दिया था यार दिल्ली सल्तनत का तो क्या ही छोड़ा उन्होंने। उसके बाद में जो है ना आगे बढ़ते गए वो और आए थे ऊपर की साइड में। अगर आपको भारत का कुछ राउंड ऑफ नक्शा याद है, राउंड ऑफ बोल रहा हूँ मैं, ज़्यादा अच्छा नक्शे की बात नहीं कर रहा, तो ऐसा सा कुछ नक्शा है भारत का। अब ये अच्छा नहीं बना, मैं समझता हूँ। अब जो मुगल थे वो इधर की साइड से आए थे, इधर की साइड से, ठीक है। अब उन्होंने पहले तो यहाँ के इलाके पे कब्जा करा, उसके बाद ये जैसे ही नीचे की साइड आने लगे, उनके इलाके में हथियार मतलब कब्जा करने के लिए पहुंचे, तो वहां पे बहुत लड़ाइयाँ हुई। शिवाजी ने उनके साथ बहुत लड़ाइयाँ लड़ी, जीते भी। मुगलों को फाइनली महाराष्ट्र से बाहर निकाल दिया गया और एक आज़ाद राज्य जो उनके कब्जे में जा चुका था उसको आज़ाद कराया। वास्तव में भारत के नक्शे में महाराष्ट्र ही एक ऐसा राज्य था जो औरंगजेब के शासनकाल में आज़ाद हो गया था और कोई किसी के बस में नहीं था इतना। इसका श्रेय सिर्फ शिवाजी महाराज को जाता है, किसी और को नहीं जाता। शिवाजी 6 जून 1674 को हिंदू रीति के अनुसार राजगद्दी पर बैठे, यानी राजा बन गए वो। उन्होंने छत्र धारण किया और हाथी पर सवार होकर अपने दल बल के साथ रायगढ़ के रास्ते में जुलूस निकाला। यानी कि वह जैसे होता ना, जैसे कोई मतलब राजा को जो है अब राजपाट मिलेगा, वो वाला सीन होता जो, तो उस टाइम पे भी ऐसा कुछ हुआ। आगे दो हाथियों के ऊपर दो झंडे थे, जिसमें एक भगवा झंडा था जो श्री गुरु रामदास के गेरवे वस्त्र का एक टुकड़ा था। लगभग छह वर्ष पश्चात तीन अप्रैल 1680 को शिवाजी का स्वर्गवास हो गया। सारा महाराष्ट्र वज्राहत हो गया, यानी कि सभी दुखी थे कि ऐसा महान राजा उनके बीच अब नहीं रहा था। उनकी याद हमारे हृदय में सदा अमर रहेगी, क्योंकि भैया मुगलों को जो रोक दिया था, नहीं तो आज क्या पता अंग्रेज कुछ और कर रहे होते या कुछ और ही मैटर होता इतिहास का, अगर शिवाजी ना आए होते। तो ये थी कहानी छत्रपति शिवाजी महाराज की। तो I hope आपको भी अच्छे से समझ आई होगी, कहानी में मज़ा आया होगा। मैंने कोशिश करी है बहुत ही अच्छे से आपको रिप्रेजेंट कर पाऊँ कहानी को। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, और बाकी जो चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन अगर आपको देखनी है तो प्लेलिस्ट से जाके आप देख सकते हो। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।